हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। दोस्तों अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। AIIMS नर्स भर्ती 2021 दोस्तों AIIMS की तरफ से बिल्कुल नई भर्ती लेकर आ चुका हूं। परमानेंट ज़बरदस्त भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती दोस्तों 296 पदों पर nursing officer, JE, stenographer, junior warden, इसके अलावा मेडिकल सोशल वर्कर, इसके अलावा भी और भी यहाँ पे बहुत सारे पोजीशन है जिस पर दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त नॉन फैकल्टी के पदों पर भर्ती आ चुकी है। इसमें आप लोग दोस्तों बता दें तो यह नॉर्सेट की भर्ती नहीं है। नॉर्सेट की जो यहाँ पे भर्ती है इसकी लास्ट डेट आज तीस अक्टूबर है। यह दोस्तों नॉर्सेट के अलावा वैकेंसी निकाली गई है नॉन फैकल्टी के पदों पर, परमानेंट ऑल इंडिया भर्ती है। इसमें जो है नॉर्सेट में तीन हज़ार रुपये अप्लीकेशन फ़ीस लग रही है, लेकिन इसमें दोस्तों बारह सौ रुपये और पंद्रह सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ीस लग रही है। तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी है। और बिल्कुल दोस्तों परमानेंट सरकारी भर्ती है। इसमें आप लोग जो है तीस नवंबर तक ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकती हो। दोस्तों ये भर्ती AIIMS पटना की तरफ से निकाली गई है। तो इस वीडियो में क्वालिफिकेशन के बारे में, जॉब लोकेशन के बारे में, सैलरी के बारे में सब कुछ जानकारी देने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चलिए आपको लेके चलते हैं नोटिफिकेशन पर। तो प्यारे दोस्तों आप लोग देख सकते हो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में यह नोटिफिकेशन पब्लिश की गई है। ऊपर आप लोग देख लेना, ऊपर आप लोग देखिए, सबसे पहले हम आपको प्रूफ दिखा देते हैं। एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ 30 अक्टूबर से लेकर 5 नवंबर के बीच में यह पब्लिश की गई है। तो बिल्कुल ऑफिशियली नोटिफिकेशन है, आप लोग डेट यहाँ पे चेक कर लो, 30 अक्टूबर 2021 दिया गया है। आज ही ये नोटिफिकेशन दोस्तों पब्लिश किया गया है। और ऊपर आप लोग चेकआउट कर लो AIIMS पटना। नीचे आप लोग देखिए तो सबसे पहले यहाँ पे बोला जा रहा है कि online application are invited for the following non faculty post. तो दोस्तों नॉन फैकल्टी पोजीशन पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट बेसिस पर परमानेंट भर्ती यहाँ पे आ चुकी है। तो काफ़ी अच्छी बात है कि यहाँ पे जो नॉर्सेट का फॉर्म नहीं फिल कर पा रहे हैं पैसे की वजह से, वे इस फॉर्म को जरूर अप्लाई करिए, इससे अच्छा मौका फिर आपको नहीं मिलेगा। और दोस्तों परमानेंट भर्ती है, ऑल इंडिया भर्ती है। तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे स्टोर कीपर, जो कि ग्रुप बी की वैकेंसी है। और इसमें दोस्तों लेवल सिक्स के अंतर्गत सैलरी मिलेगी, जो कि अधिकतम सैलरी एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपये होने वाली है। इसमें एज आप लोग देख लो, एज दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो एटीन से लेकर थर्टी ईयर्स रखी गई है। ये दोस्तों you are category के लिए है। और इसमें जो है एस सी और एस टी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। साथ ही यहाँ पे दोस्तों ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी। और जो यहाँ पे AIIMS के रेगुलर एम्प्लॉय हैं उनको यहाँ पे दस वर्ष की छूट मिलने वाली है। बाकी नोटिफिकेशन या विज्ञापन संख्या या नोटिफिकेशन नंबर नोट कर लेना, यह तीस अक्टूबर को जारी किया गया है। और नोटिफिकेशन जरूर इसका यहाँ पे नोट कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। टोटल यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें स्टोर कीपर की दस वैकेंसी है और इसमें मास्टर डिग्री मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री इकोनॉमिक्स या कॉमर्स या और भी यहाँ पे जो पोजीशन है अभी अप्लाई करेंगे। बाकी यहाँ पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसकी जानकारी देंगे। जेई सिविल की यहाँ पे वैकेंसी है, इसमें तीन साल का डिप्लोमा, जैसे कि तीन साल का अगर आपने डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग का कोर्स कर रखा है, पॉलीटेक्निक कर रखा है, अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो भी अप्लाई कर सकते हो, और एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है। बाकी एज क्राइटेरिया यहाँ पे सेम है। और जेई सिविल की यहाँ पे वैकेंसी है, टोटल वैकेंसी की बात करें तो चार वैकेंसी है, यूआर कैटेगरी में तीन वैकेंसी है। इसके अलावा जेई एसी एंड आर, इसमें दोस्तों बात करें तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले अप्लाई करेंगे, जिसमें कुल चार वैकेंसी है। और लीगल असिस्टेंट की यहाँ पे दोस्तों एक वैकेंसी है। इसके अलावा देखिए ज़बरदस्त भर्ती नर्सिंग ऑफिसर की है, नर्सिंग ऑफिसर की यहाँ पे दो सौ वैकेंसी है। नर्सिंग ऑफिसर का यहाँ पे नोटिफिकेशन नंबर नोट कर लेना। और ये दोस्तों बता दें तो देखिए दो सौ वैकेंसी है, इसमें जो है एट्टी रेशियो ट्वेंटी जो है मेथड फॉलो किया गया है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें नर्सिंग ऑफिसर की ग्रुप बी की वैकेंसी है दोस्तों, लेवल सेवन के अंतर्गत सैलरी दी जाएगी, अधिकतम सैलरी एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये होने वाली है। एज क्राइटेरिया यहाँ पे एटीन से लेकर थर्टी ईयर्स रखी गई है। और इसमें दोस्तों ओबीसी वालों को पाँच वर्ष, ओबीसी वालों को तीन वर्ष की छूट मिलेगी और एससी और एसटी वालों को पाँच वर्ष की छूट मिलने वाली है। इसमें दोस्तों BSc nursing, post basic BSc nursing apply करेंगे। जो नॉर्सेट का क्वालिफिकेशन है बिल्कुल सेम तरीके से यहाँ पे फॉलो किया गया है। इसमें आपको बता दें तो अगर आपने जीएनएम का रखा है और दो साल का वर्क एक्सपीरियंस है फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में तो आप लोग अप्लाई करोगे। या आपने यहाँ पे bscnursing का रखा है, post basic bscnursing, BSc post certificate bscnursing, तो भी आप लोग अप्लाई करोगे। bscnursing के लिए एक्सपीरियंस नहीं चाहिए, बिना एक्सपीरियंस के bscnursing वाले अप्लाई करेंगे, लेकिन जीएनएम के लिए एक्सपीरियंस चाहिए। ये दोस्तों ऑल इंडिया भर्ती है, बार बार बोल रहा हूँ, दूसरे स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं। टोटल दो सौ वैकेंसी है, फीमेल के लिए एक सौ साठ वैकेंसी है और मेल के लिए चालीस वैकेंसी है। बाकी आप लोग अपनी कैटेगरी यहाँ पे दोस्तों देख लेना। इसके बाद देखिए मेडिकल सोशल वर्कर की यहाँ पे तीन वैकेंसी है, इसमें MA social work MSW apply करेंगे, पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, अधिकतम सैलरी एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये होने वाली है। इसके अलावा सैनिटरी इंस्पेक्टर ग्रेड सेकंड की वैकेंसी है, सैनिटरी इंस्पेक्टर ग्रेड सेकंड की यहाँ पे ग्रुप सी वैकेंसी, अधिकतम सैलरी बानवे हज़ार तीन सौ रुपये मिलने वाली है। इसमें अगर आपने दसवीं पास कर रखा है और आपके पास सैनिटरी इंस्पेक्टर कोर्स कर रखे हो, सर्टिफिकेट है और चार साल का एक्सपीरियंस है तो आप लोग अप्लाई करोगे सैनिटरी इंस्पेक्टर ग्रेड सेकंड के लिए, कुल आठ वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों थोड़ा आपको नीचे आना है, इसमें देखिए आपको बता दें सबसे पहले ये दोस्तों कल से आप लोग अप्लाई करोगे, एक नवंबर कल से आप लोग अप्लाई करोगे और आज शाम को या कल आपको ऑफिशियली वेबसाइट पर फुल ऑफिशियली नोटिफिकेशन आ जाएगी। जैसे ही दोस्तों ऑफिशियली नोटिफिकेशन आएगी, लिंक आपका एक्टिवेट होगा, सबसे पहले आपको Job India पर वीडियो मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए स्टेनोग्राफर ग्रुप सी की वैकेंसी है, इसमें अधिकतम सैलरी इक्यासी हज़ार सौ रुपये मिलने वाली है। इसमें एटीन से लेकर ट्वेंटी सेवन ईयर्स दोस्तों एज क्राइटेरिया रखी गई है। और अगर आपने बारहवीं पास कर रखा है या आपने मात्र दसवीं पास कर रखा है और पाँच साल का एक्सपीरियंस है, चाहे या यहाँ पे जैसे कि रेगुलर बेसिस पर या संविदा बेसिस पर अगर आपने पाँच साल का एक्सपीरियंस है और दसवीं पास कर रखा है तो भी अप्लाई कर सकते हो, या आपने मात्र बारहवीं पास कर रखा है, एक्सपीरियंस नहीं है तो बारहवीं पास वाले भी स्टेनोग्राफर में अप्लाई करेंगे। सोलह वैकेंसी है। और यहाँ पे और भी बहुत सारे पोजीशन है, स्टोर कीपर कम कलर की यहाँ पे वैकेंसी, ग्रेजुएशन अप्लाई करेंगे, पच्चीस वैकेंसी है। जूनियर वार्डन की यहाँ पे वैकेंसी है और जूनियर वार्डन की यहाँ पे ग्रुप सी वैकेंसी लेवल टू के अंतर्गत सैलरी मिलेगी। अधिकतम सैलरी तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये मिलने वाली है। इसमें दसवीं पास अप्लाई करेंगे और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है पब्लिक रिलेशंस में या स्टोर कीपिंग में तो भी आप लोग यहाँ पे दसवीं पास वाले अप्लाई करेंगे। यहाँ पे टोटल छः वैकेंसी है। बाकी इसमें अच्छे से देखो, सबसे पहले बात करेंगे आप लोग जो हैं एक नवंबर, देखिए यहाँ पे एक नवंबर दो हज़ार इक्कीस से लेकर तीस नवंबर तक दोस्तों फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। इसमें W W W dot AIIMS Patna dot O R G के वेबसाइट पर आपको फुल नोटिफिकेशन मिल जाएगी। ये दोस्तों आज शाम को या कल जो है आपको हंड्रेड परसेंट फुल नोटिफिकेशन मिल जाएगी, क्योंकि दोस्तों बिल्कुल ऑफिशियल नोटिफिकेशन पब्लिश की गई है। अभी ये दोस्तों एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में पब्लिश की गई है। इसमें देखिए तो यू आर कैटेगरी के लिए, ओ बी सी के लिए पंद्रह सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ीस लग रही है और S C S T women के लिए और जो यहाँ पे देखिए एस सी एस टी महिला और ई डब्ल्यू एस के लिए बारह सौ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाला है। तो दोस्तों आपको बता दें काफ़ी ज़बरदस्त भर्ती है, इससे अच्छा मौका फिर आपको नहीं मिलेगा। अगर आपने नॉर्सेट का फॉर्म अप्लाई नहीं किया है तो इस फॉर्म को जरूर अप्लाई करिए, काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और इसका दोस्तों जल्द ही एग्जाम होगा। AIIMS पटना की तरफ से 296 पदों पर बिल्कुल परमानेंट भर्ती आ चुकी है। तो जैसे ही फुल नोटिफिकेशन आएगी सबसे पहले आपको वीडियो मिल जाएगी। इसमें दोस्तों बहुत सारे पोजीशन है, एक बार इसे अच्छे से चेकआउट कर लेना। अगर हम बात करते हैं तो 12 प्लस पोजीशन पर यह भर्ती निकाली गई है, 30 नवंबर तक अप्लाई करोगे। थैंक यू दोस्तों, कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।